चलिए दोस्तों, सो आज शुरू करते हैं हम अपना fourteenth lecture multiples and sub multiples of an angle का। दोस्तों multiples सब multiples angle आपके क्लास 11th का Chapter 3 है, जो कि पार्ट है आपके overall chapter of trigonometric functions का। ये दोस्तों मैंने कई बार पहले भी बताया है कि ये जो चैप्टर है दोस्तों, ये हमारे, आप ऐसे सोचिए कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का सबसे एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि इसमें कई सारे अनगिनत एक तो सवाल पूछे जाते हैं, दूसरा कॉम्प्लेक्सिटी जो सवालों की होती है वो काफी अच्छी होती है, मैं बोलूंगा कठिन होती है, और दूसरा इनकी एप्लीकेबिलिटी जो है वो आप आगे कई आने वालों चैप्टर्स पे भी देखेंगे। ठीक है, तो दोस्तों इसी कॉन्टेक्स्ट के साथ आज का सवाल देखते हैं। बहुत सुंदर सवाल है आज का भी। हमें बेसिकली एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है या एक इक्वेशन दिया हुआ है, ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन क्या है, sine theta plus cos theta is equal to one. ये जो है हमको दिया हुआ है, this is given to us. मुझसे वैल्यू पूछ रहा है साइन टू थीटा की, कि साइन टू थीटा साहब कितना होगा ये बताइए, अगर sine theta plus cos theta is equal to one है, और चार ऑप्शन दिए हुए हैं। <clears throat> ठीक है, चलिए एटलीस्ट दोस्तों एक चीज अच्छी हो जाती है इन सवालों में, और पहली स्लाइड में हम अक्सर थिंकिंग बनाते हैं, क्या कॉन्सेप्ट लगेगा वो बनाते हैं, और बाकी की स्लाइड्स में हम सॉल्व करते हैं। तो जरा देखते हैं दोस्तों कि इसमें क्या थिंकिंग लगेगी, जरा थिंकिंग समझते हैं। तो ध्यान से देखिए दोस्तों, साइन ऑफ टू थीटा ये हमको दिया हुआ है, ये बेसिकली आपका two times of sine theta into cos theta होता है। ठीक है, शुरुआत करने के लिए तो बहुत सिंपल है, राइट। ये आपका multiples of an angle का फॉर्मूला है, two times of sine theta into cos theta. ये बेसिकली आपका फॉर्मूला होता है साइन टू थीटा का। ठीक है दोस्तों, तो ये क्लियर हो गया। अब जो है सारी गणित तब ये रह गई कि अब यार two times of sine theta into cos theta ये कहां से निकाला जाए। ठीक है, अब ध्यान से देखिए दोस्तों, यहां पर जो हमको दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, sine theta plus cos theta is equal to one, ये दिया हुआ है। ठीक है, हमें ये जो दिया हुआ है इससे कहीं इस साइड पहुंचना है, हमें कहीं two times of sine theta into cos theta को लाना है। तो अब आप सोचिए कि sine theta plus cos theta है वो क्या करने से two times of sine theta into cos theta आएगा, ये वाला टर्म कहां से आ सकता है। ठीक है, तो अभी अभी भी सॉल्व नहीं कर रहे हैं, सोचिए, पूरा थिंकिंग पैटर्न बनाइए, थिंकिंग पैटर्न बनाएंगे अपने आप सॉल्व हो जाएगा। अब ध्यान से देखिए दोस्तों, क्या हम सोच सकते हैं कि ये जो चीज है अगर इसको मैं ए मानूं, इसको बी मानूं, तो कहीं ये इस टाइप का तो लग रहा है, क्या लग रहा है दोस्तों, ये two times of A B के फॉर्म का है। Two times of A B, two times of A B कहाँ आता था दोस्तों? वो आता था ए प्लस बी के स्क्वायर में। देखिए आता था ना, A square plus B square plus two A B, याद है? टू ए बी जो टर्म है वो कहाँ से आता था? हमारे एलिमेंट्री मैथ्स में कहाँ आता था टू ए बी? वो आता था ए प्लस बी के स्क्वायर में, ए माइनस बी के स्क्वायर में। यहां दोस्तों ए प्लस बी दिया हुआ है, हमको उसको निचोड़ कर क्या निकालना है, कहीं टू ए बी निकालना है, राइट। अगेन थिंकिंग पैटर्न चल रही है, अभी तक हमारी पूरी थिंकिंग चल रही है, याद रखिए। हम यहां पर सोच रहे हैं, यहां से यहां गए, यहां से यहां गए, टू ए बी आया। तो ये तो क्लियर हो गया कि यार अगर मैं ये जो लेफ्ट साइड है इसको स्क्वायर कर दूं, इसको स्क्वायर, सॉरी, इसको अगर मैं sine theta plus cos theta है इसको स्क्वायर कर दूं, मतलब दोनों साइड को अगर स्क्वायर कर दूं, तो यहां से एक टर्म जो आएगा वो मेरा आएगा two times of sine theta into cos theta, और वही निकालना है यार, तो वो मैं सॉल्व कर सकता हूं। गिवन कि मेरे पास sine square theta cos square theta ये दो टर्म्स भी आएंगे, right, two sine theta cos theta तो आएगा, बट मेरे पास साथ ही साथ sine square theta and cos square theta भी आएगा। उसका क्या करूंगा, क्योंकि उसका तो वैल्यू कहीं दी नहीं हुई है। अच्छी बात क्या है दोस्तों कि मेरे पास ये साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा आएगा थोड़े समय के लिए, बट वो खुद ही चला जाएगा। क्यों दोस्तों? क्योंकि देखिए ए टू ए बी यहां आ गया अगर मैं दोनों साइड को स्क्वायर करूंगा तो। अब मेरे पास A square plus B square आएगा। ए स्क्वायर है मतलब साइन स्क्वायर थीटा और बी स्क्वायर है कॉस स्क्वायर थीटा। फॉर्चुनेटली इन दोनों का सम कितना होता है, वन होता है। तो ये भी मुझे पता है कि साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा जो आएगा इस पूरे प्रॉब्लम में, उनका सम आएगा मेरे पास, और वो वन होता है तो मेरी गेम खत्म हो गई। वहां मुझे अगेन वैल्यू निकल गई। तो मुझे साइन थीटा और cos theta even though sine square theta cos square theta थोड़े समय के लिए बीच में आएंगे, बट दोस्तों उसकी वैल्यू ऑलरेडी मुझे अलग से निकालने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो जो तो दोनों जुड़ेंगे तो sine square theta plus cos square theta one होता है, तो वो वहीं गेम साफ हो जाएगी। तो अब दोस्तों ये प्रॉब्लम बहुत क्लियर हो गई कि मुझे जो two times of sine theta cos theta निकालना है, उसके लिए दोस्तों मुझे दोनों साइड को स्क्वायर करना है। स्क्वायर करने से टू ए बी जो कि two sine theta cos theta है उसका टर्म आ जाएगा, Right. Sine square theta cos square theta को मुझे अलग सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो दोनों कट जाएंगे या ऐड होके वन हो जाएंगे, एंड इसीलिए दोस्तों मेरा प्रॉब्लम आगे बढ़ने लगेगा इन नोन वैल्यूज। ठीक है दोस्तों। सो अगेन दोस्तों मैंने हमेशा आप लोगों को यही अनुरोध किया है, यही रिक्वेस्ट की है कि हमेशा दोस्तों पहला थर्टी सेकेंड्स वन मिनट लगा के थिंकिंग बिल्ड कर लीजिए। हमें प्रॉब्लम नहीं सॉल्व करने हैं, अगेन आई रिपीट, हमें प्रॉब्लम नहीं सॉल्व करने हैं, हमें प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करना है वो समझना है। हमें प्रॉब्लम नहीं सॉल्व करने, प्रॉब्लम अपने आप सॉल्व होगा। Problem solution is a end output. We should not start with कि यार हमें प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो चलो भाई घिसना शुरू कर दो ना। पहले सोच अवस्था बनाइए कि किस रुख में जाना है, क्यों जाना है, और एक बार वो क्यों डिसाइड हो गया तो उसके बाद तो फिर रास्ता डिसाइड हो गया, तो मंजिल तो फिर वो समय की बात है कि आप कितनी जल्दी, अ, एलिमेंट्री मैथ्स को सॉल्व कर सकते हैं। कुछ बच्चे जल्दी कर लेंगे, कुछ बच्चे धीरे-धीरे करेंगे, और उसके हिसाब से जो है आप फाइनली अपनी मंजिल तक पहुंच जाएंगे। तो बस दोस्तों अब जब ये क्लियर हो गई स्ट्रेटजी, तो अब हम स्ट्रेटजी को लगा देते हैं। सिंपल हमारे पास sine theta plus cos theta दिया हुआ है इज इक्वल टू वन। हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे दोनों साइड्स को, तो squaring both sides, squaring both sides क्यों, since two sine theta into cos theta is required and squaring would give this. अगर दोनों साइड को स्क्वायर कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा। ठीक है, तो बस दोस्तों दोनों साइड को स्क्वायर कर दीजिए, देखिए क्या आता है। तो यहां से आ जाएगा sine square theta plus cos square theta plus two A B, two times of sine theta into cos theta is equal to one का स्क्वायर इज इक्वल टू वन। ये कहां से आया दोस्तों, ये बेसिकली आया sine theta plus cos theta का स्क्वायर से आया, which is equal to a plus b का square which is equal to a square plus b square plus two times of ab. ठीक है दोस्तों, उसी फॉर्मूले को सिंपल आपका ये जो है ये क्लास एट्थ मैथ्स है, है ना, आपने एट्थ में पढ़ा होगा ये एलिमेंट्री मैथ्स में कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है। बस ठीक है दोस्तों, इसके आगे तो स-, आसान है। ये जो पूरा वैल्यू है sine square theta plus cos square theta, ये कितना हो जाएगा one plus two times of sine theta into cos theta. ये क्या होता है दोस्तों, ये वाला पार्ट ये होता है दोस्तों sine of two theta is equal to one. ये वन और ये वन कट जाएगा दोस्तों, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, therefore sine two theta is equal to कितना हो गया दोस्तों, zero, which is equal to, ये जीरो वाला ऑप्शन कौन सा है दोस्तों, ऑप्शन सी है, ऑप्शन।
ठीक है दोस्तों, क्लियर हो रही बात, ये आपका आंसर आ गया, दिस इज योर आंसर। ठीक है दोस्तों, देखा तो देखा दोस्तों कितना NCERT Exemplar, NCERT Exemplar क्यों हमेशा डराने वाला होता है, क्योंकि इसमें टफ प्रॉब्लम्स होते हैं। अब आप देखिए, मात्र हमने जो है छोटा सा एक थिंकिंग बना ली पिछले स्लाइड में कि जाना किधर है। एक बार जाना किधर है डिसाइड हो गया, उसके बाद तो मंजिल सिंपल है, उसके बाद तो simple A plus B square के फॉर्मूले हैं जो कि आप बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमेशा दोस्तों थिंकिंग पे जोर दीजिए। हमारी पूरी अवस्था यही होती है कि हम थिंकिंग की तरफ आपका रुख जोड़ें, ताकि जो है आप थिंकिंग से प्रॉब्लम का आगे नेक्स्ट स्टेप डिसाइड करें, नेक्स्ट स्टेप से नेक्स्ट स्टेप, और इसी तरीके से आप जो है आगे बढ़ते चले। क्योंकि रट कर इलेवेंथ और ट्वेल्थ का मैथ्स पे काबू नहीं पाया जा सकता है। कोर्स करिकुलम बहुत वास्ट है दोस्तों, कोर्स करिकुलम बहुत डीप है और रटे हुए सवाल नहीं पूछे जाते हैं एग्जाम में। आज तक दोस्तों क्या रहा, स्थिति क्या बनी हुई है मैं आपको बताता हूँ। क्लास सिक्स से, जब से मैथ्स थोड़ी टफ होती है, से लेकर क्लास नाइन्थ तक क्या होता है दोस्तों कि कई बार हमने क्या करते थे, हम लोग प्रॉब्लम्स को रट लेते थे, क्योंकि रटना आसान था, रटे हुए प्रॉब्लम्स एग्जाम में पूछे जाते थे। जब पहली बार हमारा बोर्ड एग्जाम आया तो पहली बार क्लास टेंथ में हमने अनुभव किया होगा कि रटे हुए प्रॉब्लम्स नहीं आते हैं। अगर कुछ इक्का दुक्का आते भी हैं तो वो इक्का दुक्का ही हैं, उससे ज्यादा ज्यादा नहीं है। दूसरा कि क्लास टेंथ तक ना हमारा सिलेबस जो है वो कम हुआ करता था। अभी क्या है, आप अगर इलेवेंथ के चैप्टर्स देखेंगे दोस्तों तो ये बहुत ज्यादा चैप्टर्स हैं, कई सारे इसमें चैप्टर्स हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये हमको जो है बहुत बहुत ध्यान देना है दोस्तों कि अगर हमारे इतने अनगिनत चैप्टर्स आपके पास दिख रहे हैं आपको, तो फिर दोस्तों बहुत दिक्कत है। तब फिर जो है दोस्तों आप रियलाइज करोगे कि आप देखोगे, खुद से देखोगे कि आपका सिलेबस इतना वास्ट है कि आप हर चैप्टर के प्रॉब्लम्स को रट नहीं सकते। तो इसीलिए दोस्तों ये कॉन्सेप्ट बनाना बहुत बहुत ज़रूरी है। और आशा करते हैं दोस्तों कि आज का जो सवाल था हमने अगेन थिंकिंग बना के जो सॉल्व किया आपको बहुत अच्छा लगा होगा। दोस्तों एक चीज़ ज़रूर आपने ध्यान देनी है कि अगर आप हमारे फुल टाइम कोर्स में नहीं जुड़े हुए हैं तो उसको ज़रूर जुड़िए, क्योंकि दोस्तों फुल टाइम कोर्स में जुड़ने से दो चीज़ें होंगी दोस्तों। एक, ये सारे कॉन्सेप्ट और थ्योरी जो हम अपने इन प्रॉब्लम्स में लगाते हैं वो सारे हम लोग काफ़ी डिटेल में, बहुत डेप्थ में उसको डिराइव करते हैं, उसको समझते हैं, राइट। तो वो आपको फुल टाइम कोर्स का फायदा होता है।
दूसरा दोस्तों, आपको फुल टाइम कोर्स में अगर आप हमारे साथ जुड़ेंगे तो आप खुद रियलाइज करेंगे कि आपको बहुत सारे और प्रॉब्लम सॉल्व किए जाते हैं। अभी जो आप हमारे यूट्यूब वीडियोस में देख रहे हैं ये फ्री है, और इसमें तो दोस्तों क्या है, आपको प्राइमरली जो यूट्यूब वीडियोस में जो आप प्रॉब्लम्स देख रहे हो वो NCERT Exemplar के हैं। हम लोग अपने फुल टाइम कोर्स में कई सारे और सवाल भी बनाते हैं, तो जरूर दोस्तों आप हमारे फुल टाइम कोर्स के साथ भी जुड़िए और उससे जो है आपको मैथ्स प्रिपरेशन के लिए बोथ क्लास 11th एंड 12th बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। ठीक है दोस्तों, सो आपके दिए गए नंबर, स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है प्लस स्क्रीन पे जो आपके ईमेल आईडी दिख रहा है उसमें आप हमको ईमेल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और हम आपको फुल टाइम कोर्स में जोड़ लेंगे। इसी के साथ दोस्तों आज का हमारा लेक्चर यहीं समाप्त होता है। आ, आप हमारे साथ दोबारा जुड़िए कल, जहां पर अगेन हम एक ऐसा ही एक प्रॉब्लम उठाएंगे और उसको बहुत डिटेल में सॉल्व करेंगे। ठीक है दोस्तों, so thank you so much.
दोस्तों, अगर आपको हमारा ये video lecture अच्छा लगा तो ज़रूर हमारा चैनल acute angle को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। इससे आगे आने वाले वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन द्वारा मिल जाएगी।